नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज के इस वीडियो में शाह सतनाम जी महाराज जी के सबसे बड़ी भविष्यवाणी के बारे में आप लोगों को बताने जा रहे हैं। उन्होंने कलयुग के अंत से लेकर के तीसरे विश्वयुद्ध तक की भविष्यवाणी की है। तीसरे विश्वयुद्ध में कौन कौन से देश हिस्सा ले सकते हैं, कौन कौन से देश किस किस देश का साथ देंगे और किस किस प्रकार की स्थिति तीसरे विश्वयुद्ध में देखने को मिलेगी। कलयुग का अंतिम और तीसरा विश्व युद्ध किस प्रकार कितना प्रलयंकारी होगा और इसकी शुरुआत कब होने वाली है, इसके बारे में अपनी भविष्यवाणी में संत शाह सतनाम जी महाराज ने पहले से ही कर दी है। आज के इस वीडियो में उन्हीं सभी बातों के बारे में जानने वाले हैं, इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, जिससे आपको समय समय पर इसी प्रकार की महत्वपूर्ण भविष्यवाणी की जानकारी प्राप्त होती रहे। दोस्तों शाह सतनाम महाराज जी ने यह भविष्यवाणी 1960 से लेकर के 1980 के आसपास एक भजन के माध्यम से की थी, जिसमें उन्होंने स्पष्ट शब्दों में बताया था कि किस सन में यह सब घटित होने वाला है, परंतु बाद में उन्होंने किसी कारणवश सन को हटा दिया। इसके साथ ही उन्होंने और कई प्रकार की भविष्यवाणी की थी, जिसके मुताबिक एक ऐसा समय भी आने वाला है जब 20 से 20 कोस दूर तक दिया जला करेगा, यानी कि दोस्तों इंसानों की बस्ती 20 से 20 कोस दूर तक दिखाई देगी। इस प्रकार का विनाश होगा कि एक बहुत बड़ी आबादी खत्म हो जाएगी। उन्होंने अपनी एक भविष्यवाणी के अंदर यह स्पष्ट रूप से बताया है कि आने वाले समय में लोग चाहे बोरा में भरकर के पैसा ले जाएंगे, फिर भी एक रोटी खरीदने के लिए तरस जाएंगे। उन्होंने आगे बताया था कि एक ऐसा समय इस पृथ्वी पर आएगा जब सिर्फ 1 रुपया में 1 किलो देसी घी मिल जाएगी। आज के समय में अगर देसी घी के 1 किलो की कीमत के बारे में बात की जाए तो दोस्तों वह 500 से लेकर के 600 रुपए तक अलग अलग जगह पर देखने को मिलती है। परंतु भविष्यवाणी के मुताबिक एक ऐसा समय आएगा जब 1 रुपये किलो देसी घी की कीमत होगी। दोस्तों आज के इस वीडियो में उनकी एक बहुत ही ज्यादा चर्चित भविष्यवाणी से आपको रूबरू करवाने वाले हैं, जिसमें एक भजन के माध्यम से उन्होंने स्पष्ट रूप से तीसरे विश्वयुद्ध और सतयुग की स्थापना के बारे में बड़ी स्पष्टता के साथ बता दिया है। दोस्तों उन्होंने अपने भजन में यह लिखा हुआ है कि विश्व में एक ऐसा तूफान आएगा जिसके माध्यम से बहुत सारे लोगों की मृत्यु हो जाएगी, सिर्फ वही लोग बचेंगे जो ईश्वर का नाम लेने वाले होंगे।
थोड़े ही दिनों में जगत पर क्रांति का दौर शुरू हो जाएगा। कोई भी ऐसा जगह नहीं बचेगा जो इस क्रांति से अछूता होगा। यानी कि दोस्त, तो इसके माध्यम से यह कहना चाहते हैं कि देश के अंदर विद्रोह बढ़ जाएगा, सरकार का विद्रोह भी कुछ लोग करने लगेंगे। इसके पश्चात तीसरा विश्वयुद्ध की और उन्होंने इशारा करते हुए कहा है कि दुनिया में आग का विनाश देखने को मिलेगा। अमेरिका भी कमजोर स्थिति में चला जाएगा। युद्ध के अंदर चीन और रूस का बड़ा ही भयानक रूप देखने को मिलेगा। जब गड़बड़ का समय आएगा तब पूरी दुनिया में चारों तरफ मारकाट फैल जाएगी। एक क्रांति की लहर उठेगी। इधर उधर बिखरे लोगों को वह क्रांति फिर से एक करने का कार्य करेगी। ऐसा मारकाट होगा कि लाशें इधर उधर बिछी पड़ी रहेंगी, लाशों को उठाने वाला कोई नहीं होगा। जब दुनिया में परमाणु युद्ध होगा तो इस प्रकार की स्थिति पूरी दुनिया में बन जाएगी। दोस्तों, विनाश की स्थिति को उन्होंने सांकेतिक रूप से बताते हुए कहा है, जिसके माध्यम से आप समझ सकते हैं कि जब भी परमाणु बम का हमला किसी देश के ऊपर होता है तो कितना बड़ा नुकसान है। अगर कोई देश किसी देश के ऊपर परमाणु बम छोड़ देता है तो इससे बहुत बड़ी आबादी खत्म हो सकती है। इसी की ओर इशारा करते हुए उन्होंने अपनी भविष्यवाणी में बताया है। उन्होंने आगे अपनी भविष्यवाणी में बताया है कि आने वाले समय में सभी लोग एक हो जाएंगे। जो धार्मिक जगह होंगे वहां पर बच्चों का एजुकेशन शुरू हो जाएगा। दुनिया में जात पात खत्म हो जाएगा और वर्तमान समय में जिस प्रकार की ज्वेलरी महिलाएं पहनती है, आने वाले समय में वैसी ज्वेलरी कोई नहीं पहनेंगी। उन्होंने बताया है दुनिया में एक क्रांतिकारी कानून लागू होगा जो पूरी दुनिया में छा जाएगा। उस कानून के अनुसार सभी लोगों को चलना होगा। उसके पश्चात पूरी दुनिया में अमन, शांति और सतयुग की शुरुआत होगी। सभी लोग आपस में मिलजुल करके रहा करेंगे, कोई किसी से द्वेष नहीं करेगा, लड़ाई झगड़ा सब खत्म हो जाएगा, सब परमात्मा की भक्ति करने वाले हो जाएंगे, ऐसा उन्होंने अपनी भविष्यवाणी में कहा है। तो मित्रों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी एक नए और ताज़ा एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार।